नमस्कार साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। जी हाँ साथियों, आप साथियों ने एक और जो है बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन लेके आए हाँ हजारों कच्चे कर्मचारियों को लेके। भाई अभी भी जो है हजारों की संख्या में साथी ऐसे हैं जो प्रत्येक डिपार्टमेंट वाइज जो है ठेकेदारी प्रथा के तहत लगाए गए हैं और उन साथियों को अभी तक जो है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल के ऊपर पोर्ट नहीं किया गया है और वो जो साथी हैं वह बार बार जो है डिपार्टमेंटों से रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि हमें जो हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल के ऊपर पोर्ट करने का काम कराया जाए, क्योंकि जो ठेकेदार है साथियों ना तो टाइम पर ईपीएफ देता, ना कोई ईएसआई जमा करवाता और ना उनकी जो है सैलरी टाइम पर देता। उसी को देखते हुए हरियाणा सरकार ने जो है हरियाणा कौशल रोजगार निगम का गठन कराया था ताकि वह जितने भी डिपार्टमेंटों के अंदर जो कच्चे कर्मचारी लग रहे हैं, जो ठेकेदारी प्रथा से जो है तंग आ चुके हैं, उन साथियों के लिए हरियाणा कौशल रोजगार निगम में जगह बनाई जावे और इसके तहत जो है उनको रखने का काम कराया जावे ताकि उन साथियों का ईपीएफ भी टाइम पर आ जाए, ईएसआईसी टाइम पर आ जाए और जो बस हरियाणा सरकार की जो नई नई स्कीमें आवे हैं उनका फ़ायदा उन तक पहुंच सके। उसी को देखते हुए वह जो है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के द्वारा प्रत्येक डिपार्टमेंट को अलग अलग से कई रिमाइंडर दिए गए कि आपके पास में जितनी भी मैन पावर है उसको जो है जल्द से जल्द पोर्टल के ऊपर पोर्ट की रिक्वेस्ट भेज दीजिए ताकि हमारे अंडर में जो है वह मैन पावर हो जाए और उसके ज़रिए जो है आप उसी को काम पर रख सको हो जो आपके पास में ऑलरेडी वर्कर लगे हुए हैं। लेकिन इसके अंदर जो हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने एक कंडीशन लगाई थी साथियों, वह कंडीशन थी वह आपके पास में जो मैन पावर रखी गई है वह इकतीस तीन दो हज़ार बाईस से पहले पहले जो है काम करती हुई होनी चाहिए आपके डिपार्टमेंटों के अंदर, तभी आप जो है उस मैन पावर को अपने यानी कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल के ऊपर पोर्ट कर सको। उसी को देखते हुए वह जो हरियाणा कौशल निगम ने बार बार रिमाइंडर डाले थे और बीच में जो है पोर्टल को बंद कर दिया था। वह अब जो है कोई भी डिपार्टमेंट ये नहीं कहोगा कि मेरे पास में अभी भी मैन पावर है और उसको पोर्ट करने का जो है सुविधा के लिए पोर्टल ओपन कराया जाए। लेकिन अभी फिर जो है भाई हजारों कर्मचारियों के लिए आस जग चुकी है और दोबारा से जो हरियाणा कौशल निगम ने लेटर लिखा है ऑल डिपार्टमेंट को और सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार तेईस का लेटर बताया गया साथियों। इसके अंदर साफ साफ लिखा गया भाई पोर्टल को दोबारा ओपन करने के लिए हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने लिखा है वह हम जो है पोर्टल को दोबारा से ओपन कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर साथियों उन्होंने सबसे पहले तो लिखा है, भाई गवर्नमेंट ने जो है एक हरियाणा कौशल रोजगार निगम का गठन कराया, जो सभी यानी कि वह जितने भी बोर्ड हैं, कॉरपोरेशन हैं, यूनिवर्सिटी हैं, एजेंसी हैं, तो इन सभी को जो है मैन पावर देने का काम करेगा। भाई चाहे जो ठेकेदारी प्रथा है उसको ख़त्म करने का काम जो है इससे होगा और सारी सारी मैन पावर जो है वो हरियाणा कौशल रोजगार निगम के माध्यम से जाएगी। तो इस प्रकार से जो है बहुत से डिपार्टमेंटों से जो है रिक्वेस्ट प्राप्त होने का काम होया है हरियाणा कौशल रोजगार निगम को, जिसको देखते हुए वह जो है वो मैटर जो है देखा गया वह क्योंकि बहुत से डिपार्टमेंट जो है रिक्वेस्ट लगा रहे थे कि हमारे पास में अभी भी मैन पावर रह गई है जो हम जो है पहले पोर्ट नहीं कर पाए। तो इसीलिए वह इन्होंने जो है डिसाइड कराया है कि पोर्टल को जो है दोबारा से ओपन करने का काम कराया गया है। और इस प्रकार से इन्होंने हिदायत दे दी भाई, स्पेशल से जो है बोल्ड वर्ड में लिख दिया है कि आपके पास में इकतीस तीन दो हज़ार बाईस से पहले पहले में जो भी मैन पावर आपके पास में थी और उस मैन पावर की आपको आगे से फिर ज़रूरत है तो उसको जो है आप निगम का पोर्टल के ऊपर पोर्ट कर सको। ठीक है, तो इसके लिए इन्होंने कहा भाई पोर्टल को जो है दोबारा से ओपन हमने कर दिया है, पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस लगी ओपन रहेगा। इससे पहले पहले अगर आपके पास में जितनी भी मैन पावर है तो उसको पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस से पहले पहले जो है पोर्टल के ऊपर पोर्ट कर लीजिए। उसके बाद में जो है कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा अगर फिर भी आप रिक्वेस्ट करोगे तो। तो इसलिए भाई इन्होंने जो है साफ साफ यहाँ पे लिख दिया है कि आपसे जो है रिक्वेस्ट करी जावा है कि आपके पास में जितनी भी एलिजिबल मैन पावर है जो यानी कि आगे से फिर आपको उसकी ज़रूरत है तो हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल के ऊपर जल्द से जल्द जो है उसको पोर्ट कर लीजिए। और उसके बाद में जो है आपको कोई भी इसके बाद में जैसे या डेट चली गई तो मौका देने का काम नहीं कराया जाएगा, क्योंकि पीछे भी जो हरियाणा कौशल निगम ने वह कई बार जो है इस प्रकार के लेटर जारी कर चुका है ताकि डिपार्टमेंट वाले ने पता चल जाए और वो डिपार्टमेंट वाले भी आपके पास में जो भी ठेकेदारी प्रथा चल रही है उसको बंद कराया जा सके और जो मैन पावर है उसको HKRN के थ्रू कराया जा सके। क्योंकि हरियाणा कौशल रोजगार निगम का गठन हरियाणा सरकार ने इसीलिए कराया था बस जो ठेकेदार से जो कर्मचारी जो तंग हो रहे हैं, ना सैलरी टाइम पावे है, कमीशन अलग से देना पड़ा है, ना कोई पी मिलता, ना कोई और सुविधा मिलती। और हरियाणा कौशल निगम में भाई सारी सारी सुविधा है, एल डब्ल्यू एफ की न्यारी सुविधा आपकी मिले है, E P F E S I C सारा सौदा मिले है, अच्छा एल टी सी के लिए है, आपकी छुट्टियों का मैटर अलग से है, बस दस दस छुट्टी जो है आपकी देने का काम कराया जावा है। तो बहुत सारी सुविधाएं यानी कि हरियाणा कौशल निगम में आने के बाद में साथियों को मिल रही है। और दूसरी बड़ी बात यह भी है साथियों Haryana Kaushal Nigam में निगम वेजेस रेट बनाए गए हैं हरियाणा सरकार के द्वारा। प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट वाइज जो है अलग अलग से दे रखे हैं और ठेकेदारी प्रथा में आपती मिला है दस हज़ार रुपये और हरियाणा कौशल निगम में आपती मिला है अठारह हज़ार रुपये। तो इतना गैप हो गया साथियों सैलरी का भी, क्योंकि आपती जो है HKRN में निगम रेट मिलेगा और वहाँ पे आपको जो है मिनिमम वेजेस रेट मिलेंगे जो हरियाणा सरकार तय करे है, यानी कि कम से कम रेट, और इसके अंदर आपको जो है मिलेंगे निगम रेट। तो इस प्रकार से बहुत सारे साथी जो है रिक्वेस्ट कर रहे थे, अभी उनके लिए खुशखबरी आ चुकी है। वह HKRN ने दोबारा से फिर जो है भाई उनकी डिमांड को देखते हुए जो है पोर्टल ओपन कर दिया है पंद्रह बारह दो हज़ार तेईस लग। तो यही ताज़ा जानकारी आप साथियों के लिए लेके आए थे। आप साथी भी इसी प्रकार की जानकारी पाना चाहो तो चैनल ने सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबा लेना, जिससे आने वाली हरियाणा सरकार की वह कोई भी ताज़ा इन्फॉर्मेशन या जानकारी जो आपसे रिलेटेड हो तो आपसे इतने टाइम पर मिल सके। आप इतने वीडियो देख आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।